ब्रियन क्रिस क्रिस ब्रियन। दोस्तों, मज़ा तो इस बार बहुत आने वाला है, कुछ भी कहो, और एक बड़ी टाइटल की फाइट होने वाली है इन दोनों एथलीट्स के बीच में। दोनों ने अच्छे खासे इंप्रूवमेंट्स करे हैं। CLASSIC PHYSIQUE डिवीजन की दोस्तों बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन लाइनअप में इस साल कई सारे और भी नए नाम जुड़े हैं। बस स्ट्रेट अवे हम लोग आज डिवीजन की करेंगे प्रिडिक्शन 2020 के Olympia के लिए, और यही होने वाला आज का टॉपिक। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं ALLABOUTOLYMPIA YouTube channel. आगे बढ़ते हैं और प्रिडिक्शन स्टार्ट करने से पहले हमें सबसे पहले रिजल्ट्स देखने ही पड़ेंगे पिछले साल के, और उसके बाद में अभी की कंडीशनिंग की देखनी पड़ेगी कौन कहाँ पर कितने पानी में है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, पिछले साल फर्स्ट आए थे ऑब्वियसली क्रिस बमस्टेड, सबको इन्होंने चौंका दिया था। ब्रियन एंसले अपने बेस्ट पर थे, क्रिस बमस्टेड अपने बेस्ट पर थे, हार गए ब्रियन, लेकिन फिर भी कई लोग आज भी मानते हैं कि उनको जीतना चाहिए था पिछले साल, ना कि बमस्टेड को। वहीं बमस्टेड फैंस मानते हैं कि उनको जीतना चाहिए था। खैर, क्रिस ने अपना टाइटल पहली बार जीता और अभी डिफेंड करने के लिए इस साल उतरने वाले हैं। ब्रियन एंसली की बात करी जाए, बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट्स दिखाए थे, जैसे मैंने बताया एप्स का पोर्शन और एब्डोमिनल्स एंड थाई का ये वाला पोज उनका आज भी याद रखा जाता है पिछले साल से। हालाँकि टैनिंग इतनी डार्क थी ना ब्रियन के ऊपर पिछले साल, ऊपर से ओलंपिक की लाइटिंग, तो दोनों ने मिलकर कर दिया कमाल। वहीं क्रिस की टैनिंग डार्क नहीं थी तो परफेक्ट लग रहे थे वो। हालाँकि काफ़ी टूट गए थे वो सेकंड प्लेसिंग मिलने के बाद, लेकिन इस साल फिर से ट्राई कर रहे हैं अपने टाइटल को दोबारा से रिक्लेम करने की। जॉर्ज पीटरसन की अगर बात करी जाए, थर्ड प्लेसिंग उनकी मिली थी। जॉर्ज को ये चीज़ समझ में आ गई थी कि मैं कुछ भी कर लूँ लेकिन मुझे थर्ड प्लेसिंग ही मिलने वाली है, क्योंकि स्ट्रक्चर एंड वैक्यूम एक बहुत बड़ा फैक्टर है क्लासिक के अंदर। जजेस अब वो देखते ही देखते हैं। जैसे ही जॉर्ज को ये बात समझ में आई वो निकल लिए इस वाली डिवीजन से और चले गए अब टू ट्वेल्व के अंदर। इस साल हमें दिखाई देंगे जॉर्ज पीटरसन खेलते हुए। यहाँ पर अगर फोर्थ प्लेसिंग की दोस्तों बात करी जाए, कियॉन पियर्सन पिछले साल क्या मतलब डेब्यू तो करा ही करा, लेकिन फोर्थ प्लेसिंग मारना बहुत बड़ी बात होती है। कियॉन तब भी लोगों की नज़रों में काफ़ी चढ़ गए थे। आ, इस साल लग रहा था कि बहुत अच्छा खेलेंगे CLASSIC PHYSIQUE के अंदर, लेकिन टू ट्वेल्व में स्विच कर गए। टू ट्वेल्व में स्विच कर लिया, शो भी जीत लिया, Olympia के लिए भी क्वालिफाइड थे, आना चाहिए था लेकिन नहीं आए अपनी कुछ पर्सनल डिसीजंस की वजह से। क्यों का कहना है कि वो अगले साल शायद सीधा ओपन में ही जाएँगे। बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं वो अपने लाइफ में, अपने करियर में। और कियॉन पियर्सन क्लासिक से टू ट्वेल्व और टू ट्वेल्व से जहाँ तक है मेंस ओपन में हमें अगले साल दिखाई देंगे। तो इस नाम को भी अभी के लिए हमें क्रॉस करना पड़ेगा। फिफ्थ नंबर दोस्तों यहाँ पर लगा था चैन कैंग का, जिनकी बहुत ही एक नाइस थिक फिजिक थी। अगेन इन्होंने भी डेब्यू करा था पिछले साल और बहुत अच्छे बैलेंस्ड और थिक फिजिक के साथ में इन्होंने कंडीशनिंग सही थी, आ, इन्होंने अपना डेब्यू करा था और लेकिन इस साल नहीं दिखने वाले ये भी। फिर इसके बाद में सिक्स पर आए थे एलेक्स, जो कि एक अच्छे क्लासिक कॉम्पिटिटर थे उस टाइम तक, लेकिन इस साल का आर्नोल्ड जीत लेने के बाद में काफ़ी अब बड़ा नाम बन चुके हैं। गर्दन भले भाई की टेढ़ी हो लेकिन अच्छे अच्छे को सीधा कर देने का दम रखते हैं, और यही करा इस बार आर्नोल्ड की स्टेज पर। उम्मीद है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक दिखेंगे इस बार कि Olympia में भी, मे भी हो सकता है थर्ड फोर्थ के आसपास प्लेस कर जाएँ, इतने अच्छे हैं। सेवन्थ नंबर दोस्तों यहाँ पर लगा था डैनी यूनैन का, एक अच्छी बैलेंस्ड फिजिक इन्होंने दिखाई थी और ओवरऑल बहुत क्रेजी कंडीशनिंग में तो नहीं, लेकिन हाँ गुड कंडीशनिंग इनको ज़रूर बोल सकते हैं। और इसी साल 2019 में इन्होंने एक प्रो शो जीता जो कि इस साल के लिए इनको क्वालिफाई करवा के, तो इस बार हमें दिखने वाले ये हैं। देखते हैं क्या इंप्रूवमेंट्स उन्होंने एक साल, पूरे एक साल के अंदर करे हैं।
इसके बाद में एट्थ नंबर जहाँ लगा था दोस्तों अराश राबर का, इस साल तो उन्होंने खेलने से मना ही कर दिया। अराश का ट्रैक रिकॉर्ड अगेन कोई बहुत अच्छा नहीं चल रहा। 2016 में जैसे दिखते थे और जितना ज़्यादा उनकी हाइप थी, वो चीज़ अब कहीं ना कहीं धुंधली होती जा रही है, उनकी पूरी इमेज को कम करती जा रही है लोगों की नज़र में। अराश राबर इस साल जैसे कि नहीं खेल रहे, पर्टिकुलर रीज़न अभी मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन पिछले साल इनकी सबसे वर्स्ट प्लेसिंग थी एट्थ और सबसे वर्स्ट कंडीशनिंग भी। नाइन्थ प्लेसिंग यहाँ पर लगी थी दोस्तों करे चोपारा की। अगेन उम्मीदें इनसे काफ़ी थी मुझे, लेकिन अच्छी फिजिक अच्छे तरीके से पीक ना होने के कारण नाइन्थ पर आए इस बार, लेकिन क्या कमाल की कंडीशनिंग दिखाई है, ओ हो मतलब लेग्स मैंने बताया था आपको क्या तारीफ़ों के पुल बांधने का मन करता है। अपर बॉडी उतनी बड़ी नहीं है, लेकिन करेज के अंदर सही में एक बहुत अच्छा करेज था जब इन्होंने इस वाले शो में ऐसी फिजिक दिखाई। इस साल लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो हमें अगले साल दिखेंगे ये भी। यहाँ पर ग्यारहवीं पोजीशन पे दोस्तों आए थे डेविड हॉफमैन। धोखा होते हुए देखा था एक्चुअली हमने इनके साथ में, क्योंकि बहुत ही अच्छी फिजिक थी और काफ़ी पीछे इनको डाल दिया गया। एटलीस्ट स्टैन जिनकी आप देख रहे हो स्टैनिमल, उनसे तो काफ़ी अच्छी थी। करेज ओपारा से अच्छे दिख रहे थे, अराश राबर से ज़्यादा कंडीशन दिख रहे थे, तो उनको करीबन सेवन्थ एट्थ पर होना चाहिए था, लेकिन सीधा इलेवंथ प्लेसिंग पर डाल दिया गया। काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी हुई थी इनको लेकर के। और ट्वेल्थ प्लेसिंग हमारे सबके फेवरेट जो अब नहीं रहे डैनी हेस्टर की थी, क्योंकि कोई कुछ खास अब चाव इनका नहीं है और इनकी फ़िज़ीक अब उस तरीके से इम्प्रेस नहीं करती, ना जजेस को और ना ही हम सब फैंस को, तो इस वजह से डैनी हेस्टर अब पीछे पीछे ही रहते हैं। इस साल भी क्वालिफाइड हैं हालांकि। यहाँ पर दोस्तों आखिर में हम लोग बात करते हैं, इंपॉर्टेंट कोई बहुत नाम नहीं है, लेकिन इस साल चमके हैं काफ़ी ज़्यादा जेसन लव, जो कि पिछले साल क्लासिक में ही थे, लेकिन इस साल टू ट्वेल्व में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं। खैर ये सारे नाम हो गए और ये सारे रिजल्ट्स हो गए। अब जैसे हम लोग जानते हैं इस साल लोगन फ्रैंकलिन अपना डेब्यू करने जा रहे हैं क्लासिक के अंदर, पर इनकी बात थोड़ा आगे करते हैं, पहले प्रिडिक्शन कर लेते हैं। ब्रियन एंसले है, क्रिस बमस्टेड है, दोनों आपस में टक्कर करने के लिए पूरे तरीके से तैयार है। मुझे नहीं लगता कि इन दोनों के रास्ते में तीसरा अभी कोई आ सकता है या कोई ऐसा नाम हमारे दिमाग में आए कि यार नहीं फर्स्ट प्लेसिंग उसको होनी चाहिए, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। ब्रियन या क्रिस में से एक होंगे, जॉर्ज पीटरसन भी चले गए, क्योन भी चले गए, सब चले गए। क्या लगता है? देखो सही बताऊं, जो मेरे फेवरेट एथलीट हैं इस वक्त पे और पिछले साल भी थे और उससे पिछले साल भी थे, वो है ब्रियन एंसले। मैं चाहता हूं कि वो जीते, लेकिन जजेस की कितनी क्लैरिटी है इस डिवीजन के अंदर, यार ये मानने वाली बात है। क्लियरली बोल दिया है कि हमें बड़े लैट्स चाहिए, वैक्यूम करता हुआ एक बॉडी बिल्डर चाहिए। बेसिकली क्लासिक लुक को कुछ इस तरह से डिफाइन किया गया जैसे कि आर्नोल्ड की लुक थी, जैसे आज क्रिस बमस्टेड की लुक हमें दिखती है। अब यूं तो फ्रैंको कोलम्बो भी क्लासिक एथलीट थे, बिल्कुल थे, लेकिन वो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन नहीं है। जजेस ने आज क्लियरली आपको क्राइटेरिया दे दिया कि यार हमें तो यही लुक चाहिए, ला सकते हो तो ठीक है, नहीं तो पिछले साल जो इलेवंथ प्लेसिंग पर आए थे डेविड हॉफमैन, ठीक ठाक लुक थी उनकी, लेकिन कंडीशनिंग बहुत अच्छी थी, लेकिन उसके बावजूद भी इलेवंथ दे दिया गया। तो प्रायोरिटीज़ क्लियर हैं। क्रिस एकदम क्लियरली जजेस की नज़र में क्लासिक लुक है। मुझे लगता है इस साल भी प्रेफरेंस उनको दी जाएगी और इस साल उनको दोबारा से जिताया जाएगा। मैं पर्सनली ये देखता हूँ कि ब्रियन एंसले एक बहुत ही ज़्यादा क्लोज कॉम्पिटिटर अगेन इस साल रहेंगे, क्योंकि उन्होंने इंप्रूवमेंट्स करें। पिछले साल के ब्रियन एंसले अगर इस साल उतार दिया जाए नहीं, फिर तो क्लियरली क्रिस बमस्टेड को ये लोग जिता देंगे बिकॉज़ हर कोई इंप्रूवमेंट कर रहा है और ब्रियन एंसले ने भी इसीलिए इंप्रूवमेंट्स करें ताकि उनको नोटिस ज़्यादा मिले। सबसे ज़्यादा हार्ड और सबसे ज़्यादा बेस्ट लुकिंग शेप इस बार ब्रियन की दिख रही है। शोल्डर्स काफ़ी बड़े अच्छे दिख रहे हैं। बाइसेप्स में भी आई थिंक साइज़ वगैरह उन्होंने ऐड करा है। सबसे बड़ा लेकिन फैक्टर है जो कि आपकी वी टेपर को निखार के लिए आता है, वो है वैक्यूम करना। सीधी सी बात है, आप वैक्यूम करते हो ना, वो वेस्ट इतनी स्मॉल हो जाती है कि आपके लेट्स बड़े दिखने लगते हैं। वही ब्रियन एंसले के साथ हो रहा है। ब्रियन के कभी भी लेट्स बड़े नहीं रहे, गोल रहे हैं, वो एक विड्थ नहीं आ पाती। क्रिस के पास में विड्थ अच्छी है, लेकिन थिकनेस उतनी नहीं है। पर इस बार जैसे मैंने बताया ब्रियन एंसले कर रहे हैं वैक्यूम तो मुझे लगता है उनका एक अच्छा चांस है अगेन इस टाइटल को क्लेम करने का। जैसे मैंने बोला कि मैं चाहता हूँ जीते, लेकिन मेरे चाहने से नहीं होता, जजेस के चाहने से रिजल्ट्स चेंज होंगे। और ये भी एक बड़ी बात होती है कि ब्रियन के जो चेंजेस हमें इंस्टा पे दिखे हैं, क्या वो चेंजेस उस तरह से हमें स्टेज पे दिखेंगे? और देखो, क्रिस अगर ऑफ आए तो अलग बात है, लेकिन अगर क्रिस ठीक ठाक भी दिखते हैं, देखो यार 2018 में भी तो ऑफ आए थे, जजेस ने तब भी सेकंड प्लेसिंग दे दी थी, और जॉर्ज पीटरसन उस वक्त अपने सर पे हाथ रख के यही सोच रहे थे कि क्या हो गया। यूँ तो ऊपर से देख करके लग रहा था वो खुश थे, पर लोगों को पता था, सब लोग जानते थे कि वो सेकंड प्लेस डिजर्व करते थे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ अगर क्रिस ऑफ आते हैं शायद तब भी जिता देंगे। आ, बहुत ही ज़्यादा ऑफ आ जाते हैं, बिल्कुल प्रॉब्लम हो जाती है, कुछ वाटर रिटेंशन उनकी बॉडी में ज़्यादा रह जाता है क्योंकि उनके साथ में प्रॉब्लम है तो और बात है। लेकिन क्रिस बमस्टेड यहाँ पर आने चाहिए फर्स्ट, सेकंड पर आने चाहिए ब्रियन एंसले। अब तीसरे प्लेस के दावेदार बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, क्योंकि क्या दिक्कत है इस बार के लाइनअप में कि क्रिस और ब्रियन तो बहुत बड़े नाम हो गए, आगे भी बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, पर इनके बाद ना एकदम मेंस CLASSIC PHYSIQUE का लाइनअप मानो बिखर जाता है। इतने सारे लोग हैं जो कि एक जैसे दिखते हैं, जो कि स्ट्रॉन्ग कंटेंडर उनमें से एक आपको नज़र नहीं आने वाला कि तीसरा प्लेस किसको दिया जाए, चौथा किसको दिया जाए। एक वो यह है कि अंधेरे में तीर लगाना है, जिस पे लग जाएगा अपनी जीत हो जाएगी, नहीं लगेगा तो भाई हम गलत थे, ये वो वाली बात है। मैं आपको नाम बता देता हूँ कि कौन-कौन से अच्छे अच्छे एथलीट्स हैं जो कि इस साल हमें दिखे हैं। सबसे पहले तो यार देखो, आर्नोल्ड क्लासिक जिसने जीता है, सबसे बड़ा बॉडी बिल्डिंग कॉन्टेस्ट है ओलंपिया के बाद, उसको आई थिंक सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस मिलनी चाहिए। यहाँ पर मैं नाम रखता हूँ एलेक्स कैम्ब्रो निरो। इनका, इनके अंदर ना बहुत ज़्यादा मास नहीं है इनके फ्रेम में, लेकिन एक कंडीशनिंग, एक सेपरेशन बड़ा ज़बरदस्त है। क्रेजी डिटेल्स दिखाते हैं ये। सबसे ज़्यादा अगर बोलूँ तो मैं इनके लेग्स में स्पेशली, तो ये एक इनको स्ट्रॉन्ग दावेदार बनाता है क्योंकि आर्नोल्ड जीत करके बैठे हैं। इसके बाद टेम्पा प्रो जिन्होंने जीता वो है डियन ट्राई। अच्छी फिजिक है, मुझे इनका ये फ्रंट डबल बाइसेप पोज बड़ा ज़बरदस्त लगा था। उस टाइम मैंने काफ़ी तारीफ़ों के पुल इनके लिए बांधे भी थे क्योंकि सही में इनकी फिजिक काफ़ी ना ड्राई, काफ़ी ज़्यादा फुल दिख रही थी। बाइसेप्स बहुत अच्छे दिखते हैं, लेट्स अच्छे हैं, वैक्यूम भी कर लेते हैं और लेग्स भी अच्छे हैं। तो एक वी टेपर और एक प्योर CLASSIC PHYSIQUE इनकी दिखती है, बट कई सारी खामियां होती हैं, जैसे कि अगर बैक की बात करी जाए, बिल्कुल वो, अम, अंडर डेवलप्ड है, वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। और कई सारी चीज़ें लाइक मसल मैच्योरिटी, चेस्ट में फाइबर्स आना, वो सब चीज़ें नहीं दिखती। लेकिन इसके बाद में अगर हम लोग बात करें, पिछले साल सेवन्थ प्लेस पर आया डैनी योयंग, ये एक अच्छा नाम है। इन्होंने पिछले साल का एक शो जीता था 2019 अल्टीमेट वॉरियर्स प्रो, और इस साल के लिए क्वालिफाइड। इनकी फिजिक अगर आप देखोगे कुछ कुछ आपको अराश राबर की याद दिलाएगी, वैसे ही थिक मसल फेशिया आपको दिखेगा, मसल्स की इनफैक्ट शेप भी वैसी ही दिखेगी, चेस्ट वगैरह में वैसी बिल्कुल शेप वैसी है। डैनी थोड़े लंबे ज़्यादा है, बल्कि मैं बोलूँगा बेहतर भी है अराश राबर से, पर एकदम जो होता है ना क्रेजी कंडीशनिंग, छिले हुए जो उसको हम बोलते हैं, वो कंडीशनिंग इनके पास में नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी कंडीशनिंग इनके पास में है। तो इसलिए मैंने इनको रखा कि अच्छे बॉडी बिल्डर, अच्छे CLASSIC PHYSIQUE एथलीट्स में मैं इनको डालना चाहूँगा। इसके बाद में अगर बात करूँ मैं टेरेंस रिफिन की, नाम सुना होगा आपने इनका भी, इन्होंने पिछले साल नाइग्रा फॉल जीता था इस साल के लिए, इसलिए क्वालिफाई हो गए। तो टेरेंस की जो फिजिक है बहुत अच्छी है, अगेन लेग डोमिनेंट एथलीट है ये, और आगे पीछे के सारे पोजेज अगर आप देखो तो आपको पता लगेगा ये भी बहुत कंप्लीट है। काफ़ी सूखे सूखे से लग रहे हैं, मे बी टैनिंग इन्होंने बहुत कम करी है, या दूसरा फॉल्ट लाइटिंग का है कि वो बहुत ही ख़राब है, लेकिन तब भी आपको उनकी फिजिक में कट्स दिख रहे होंगे, इसका मतलब ये कंडीशनिंग में बिल्कुल थे और बिल्कुल डिजर्व कर सकते हैं थर्ड प्लेसिंग को। इनके बाद में अगर मैं बात करूँ डिवाइन विल्सन, इनकी फिजिक अच्छी है, कट्स काफ़ी ज़्यादा गहरे आ रहे हैं इनके लेग्स में, और उतने ज़्यादा अच्छी शायद वी टेपर नहीं दिख रही फ्रंट से, लेकिन बैक शॉट्स में आपको पता लगेगा बैक की डेंसिटी वगैरह अच्छी है, और ओवरऑल वही है, ग्लूट्स हैमस्ट्रिंग सारे अच्छे दिख रहे हैं इनके पास में, और काफ़ी पील्ड आउट कंडीशनिंग है इनकी। इनके बाद में आता है बड़ा नाम जिसका आप सभी लोग इंतज़ार कर रहे थे कि अभी तक क्यों नहीं लिया गया और इतना इंपॉर्टेंट, इतना कम इंपॉर्टेंट है क्या वो। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं लोगन फ्रैंकलिन की। लोगन ने इस साल पहली बार क्वालिफाई करा है CLASSIC PHYSIQUE डिवीजन के लिए। क्रिस बमस्टेड को एक सबसे ज़्यादा जो चैलेंज करते हुए दिखते हैं वो लोगन फ्रैंकलिन दिखते हैं, मतलब स्टेज पर नहीं, ऑनलाइन इंस्टाग्राम पर। अभी यहाँ पर अगर लोगन की फिजिक पर लुक डाली जाए, देखो सबसे पहली चीज़ तो है लोगन का साइज़ उतना नहीं है, ये खुद कहते हैं इनको 15 एल बी एस की मसल्स और गेन करने की ज़रूरत है। जब लास्ट इन्होंने शो जीता था न्यूयॉर्क प्रो, तो उसके अंदर इनकी फिजिक काफ़ी अच्छी थी, और आ, इनके अंदर में सबसे लेकिन जो कम चीज़ दिखती है वो है इनके बाइसेप्स उतने ज़्यादा अभी अच्छे, उतने ज़्यादा अभी पीक ही नहीं है। दूसरी बात, इनकी बॉडी में हार्डनेस आपको नहीं दिखेगी, एक जो पकी हुई मसल्स होती है, मैच्योरिटी वाली मैच्योर मसल्स होती हैं। तीसरी चीज़ ये जो बैक है जिसमें कि हमेशा ये लोअर क्रिसमस ट्री अपना दिखाते रहते हैं, रियलिटी में स्टेज पर आकर के बिल्कुल फेड पड़ जाती है, क्योंकि वो बिल्कुल फ्लैट है, उसके अंदर बिल्कुल थिकनेस, कोई मसल्स नहीं दिखती, मांस नहीं दिखता। तो वहाँ पर लोगन को काम करने की ज़रूरत है। ऐसा लगता नहीं कि पिछले साल से इस साल इन्होंने कोई ऐसा इंप्रूवमेंट अपनी बैक में करा है। यहाँ पर क्रिस बमस्टेड की बैक भी कोई बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन इनसे तो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर क्रिस बमस्टेड के लैट्स बहुत ज़्यादा बड़े हैं, लोगन से ज़्यादा बड़े हैं, तो इसलिए इन चीज़ों में बाइसेप्स में भी बल्कि क्रिस बमस्टेड का इतना बेकार वो पोज है, लेकिन स्टिल वो सिर्फ एक वो सारी चीज़ों का पोज होता है कुल मिलाकर के, तो लोगन को वहाँ पर खा जाएँगे लैट्स में, वैक्यूम में। तो लोगन अभी क्रिस बमस्टेड की तरह दिखते हैं, लेकिन अभी वो उतने ज़्यादा एडवांस एथलीट नहीं है यहाँ पर। लेकिन अगर अभी के अपडेट की बात करी जाए जो उन्होंने डाला है, क्रेजी कंडीशनिंग आपको दिख रही होगी, बट वो ये इंस्टाग्राम पे दिख रही है, स्टेज पर क्या इतने ही हार्ड दिखेंगे, इतनी ड्राई दिखेंगे, वो देखने वाली बात होगी। और वही है, देखो एक चीज़ सबसे बड़ा डिफरेंस ये पोज करने का तरीका भी है। क्रिस बमस्टेड को ना पोज बहुत अच्छे से करना आता है। अब देखो फ्रंट लैट स्प्रेड लोगन फ्रैंकलिन का अच्छा लगता है, इसमें कोई बुराई नहीं है, हार्डनेस वार्डनेस की बातें अभी छोड़ देते हैं, लेकिन साइज़ वगैरह ठीक लगता है। बट जब बमस्टेड इस पोज को करते हैं तो उनके आप शोल्डर्स को देखते हो, वो आउटर कैप किस तरीके से दिखती है, अब तो और ज़्यादा दिख, दिखने लग गई है। तो और वो लैट्स किस तरीके से दिखती हैं, वो चीज़ होती है जो कि पोज मारते वक्त आपका एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट करती थी। दोनों बॉडी बिल्डर्स में साइज़ एक जैसा होगा, शेप भी क्लासिक है, वैक्यूम let's और आर्म्स वगैरह सब, लेकिन पोज मारने का डिफरेंस है, इस वजह से बमस्टेड ऊपर निकल जाएंगे। फिर वो हार्डनेस वाली एक दूसरी चीज़ तो एडअप हो ही जाती है जो बमस्टेड की मसल्स में अभी ज़्यादा है as compare to Logan Franklin. तो लोगन फ्रैंकलिन इस साल काफ़ी ज़्यादा डेफिनेटली कॉन्फिडेंस के साथ में इस कॉन्टेस्ट में आ रहे हैं। लोगन फ्रैंकलिन मैं बोलूँगा ये थर्ड प्लेस के दावेदार नहीं हो सकते, इनके लिए मुश्किल है, इनसे ज़्यादा अच्छे दूसरे एथलीट्स हैं जो मैंने आपको दिखाए। आ, बाकी लोगन मुझे लगता है हो सकता है इस साल शॉक कर दे सब लोगों को Olympia में, क्योंकि इन्होंने लास्ट खेला था जो न्यूयॉर्क प्रो अभी लगभग वो तीन महीने पहले खेला था, तो अब तक हो सकता है फिजिक में कुछ ना कुछ इन्होंने इंप्रूवमेंट्स करे हो, अपनी बैक के अंदर भी करे हो। इसके बाद में बहुत बड़ा नाम जो उछाला जा रहा है और जो पिछले दो साल पहले भी हमने देखा था, उम्मीदें बहुत ज़्यादा थी इस नाम से हमें, नाम की बात कर रहा हूँ मैं वेस्ले विजर्स की। लास्ट प्लेसिंग आई थी यार इनकी। मतलब बात को समझो कि आज भी अगर इनकी फिजिक को आप देखो, इनके फ़ोटोज़ को देखो, लगता है यार इनको फर्स्ट आना चाहिए। दो साल पहले भी यही चीज़ लगती थी और टेक्निकली ये फर्स्ट ही आए थे क्योंकि ये नीचे से फर्स्ट आए थे। पच्चीस कॉम्पिटिटर्स में से पच्चीसवीं प्लेसिंग लगी थी इनकी। इंस्टाग्राम पर जब देखा था सबसे पहले जो हाइप बननी वहीं से शुरू हो गई थी और वही चीज़ हमें दिखाई जाती थी, front, shoulders, chest, striations, hardness, Arnold जैसी फिजिक दिखेगी देखने में, मज़ा आएगा। और लगता था ब्रियन एंसले को तो यही हराएंगे क्योंकि चैंपियन तब वही थे और टॉप फाइव में तो बिल्कुल मान लो बच्चों का खेल है इनके लिए आना। आए ये लास्ट। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि जो चीज़ स्ट्रांग होती है ना वही इंस्टा पे दिखाई जाती है और इसीलिए इतने ज़्यादा लोग आपकी फिजिक को अच्छा समझते हैं। लेकिन अक्सर इंस्टाग्राम सेलिब्रिटीज़ क्यों फेल हो जाते हैं मिस्टर Olympia स्टेज पर या प्रोफेशनल स्टेज पर, ये बात आप समझ सकते हो। तब उनके अंदर खामियां ढूंढी जाती है, जजेस वही चीज़ पकड़ते हैं, तब सारी चीज़ें खुल जाती हैं सामने स्टेज पर। वेस्ले विजर्स के साथ में भी ऐसा हुआ था, लेकिन पिछले साल इन्होंने रोमेनिया प्रो जीता और इस साल के लिए क्वालिफाई कर गए। और I think best ever conditioning थी रोमेनिया में, जो बात है Olympia में जबकि बिल्कुल ऑफ थे। इस साल इन्होंने आर्नोल्ड में भी कम्पीट करा था, दसवीं प्लेसिंग इनकी लगी थी। तो इससे कुछ कुछ आपको अंदाज़ा मिलेगा। अभी Olympia में जो इस साल मेंस CLASSIC PHYSIQUE में टोटल कॉम्पिटिटर्स हैं इकतीस कॉम्पिटिटर्स। I think Wesley की प्लेसिंग रहनी चाहिए पंद्रहवीं, सोलहवीं, बीस पे भी जा सकते हैं, पच्चीस पे भी जा सकते हैं अगर वही अठारह, दो हज़ार अठारह वाली कंडीशनिंग लेकर आए, क्योंकि इनकी बॉडी में इंप्रूवमेंट्स हुए ऐसा कहना मुश्किल है अभी। अभी देखो इतना अच्छा शॉट लग रहा है, ऊपर बैक पे लाइटिंग पड़ रही है तो नीचे अंधेरा हो गया, ऐसा लग रहा है क्रिस बमस्टेड को हरा देंगे। पर वही है, यहाँ पर आप जो मर्जी चाहे कर सकते हो, पर स्टेज पर सब खुल जाता है और आप फिर वहाँ पकड़े जाते हो एक तरह से। अब ये नहीं दिख रहा होगा कि इनके लेग्स कितने स्मॉल है, अभी ये नहीं दिख रहा कि इनकी बैक में थिकनेस कितनी कम है, है ना, वो चीज़ होती है। ये नहीं दिख रहा होगा कि आर्म्स कितने छोटे हैं इनके, वेस्ट भी इनकी वाइड है, कोई बहुत स्मॉल वेस्ट के एथलीट नहीं है। तो सिर्फ वैक्यूम करा जाए उससे नहीं होगा यार, आपको let's legs बड़े चाहिए ही चाहिए। और बस वही है, दो तीन दिन बचे हैं, सबके राज खुल जाएंगे। ये सारे हो गए दोस्तों कॉम्पिटिटर्स फिनिश। लेकिन एक चीज़ मैं आपको गारंटी के साथ में बोल रहा हूँ, जितने सारों के मैंने नाम लिए ना, पक्की बात है, कोई एक बहुत अच्छा कॉम्पिटिटर निकल के आएगा हमारी नज़र में जिसके बारे में हम कहेंगे हमने जिक्र ही नहीं करा है, और ये कहाँ से हो गया? क्योंकि यार कॉम्पिटिटर्स ही इकतीस है, हर एक की बात करने बैठने लग गया तो वीडियो पता नहीं कहाँ ही चली जाएगी, और वो चीज़ इसलिए पॉसिबल नहीं है और बोरिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी। I think अभी भी हो रही हो, किसी का नाम मैंने छोड़ दिया तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लिख देना कि बहुत अच्छी प्लेसिंग थी, बहुत अच्छी फिजिक थी, आपने क्यों नहीं बताया। तो अब बात करते हैं दोस्तों थर्ड प्लेस का दावेदार इनमें से कौन बनेगा। तो एलेक्स जो है ना, जो आर्नोल्ड में इस साल जीते हैं, इनका ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा अच्छा रहा है, कंसिस्टेंट रहा है। सबसे बड़ी बात एथलीट को ऊपर रखती है उसकी कंसिस्टेंसी। देखो पर्सनली ऐसा नहीं है कि इनकी फिजिक बहुत अच्छी है, इनकी फिजिक में बहुत ज़्यादा मास भी नहीं है, पर ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाता है हर बार कंसिस्टेंटली अच्छा दिखने की, पीक करने की जो गारंटी होती है ना, वो उस एथलीट को ऊपर रखती है। इस वजह से मैं एलेक्स को थर्ड पर डालूंगा। चौथे नंबर की अगर बात करूँ, मुझे इसमें सबसे अच्छा नाम लग रहा है डैनी यूयन का। इनकी फिजिक बहुत बैलेंस अराश राबा टाइप है और और भी ज़्यादा रिफाइन हो सकती है। ये अपडेट्स नहीं डालते तो हमें पता नहीं है अभी कैसे दिखते हैं। फिफ्थ प्लेसिंग पर आ सकते हैं टेरेंस रुफिन। मैंने बताया बहुत ही अच्छी फिजिक है, लेग डोमिनेंट एथलीट है ये, लेकिन ओवरऑल अगर आप कंडीशनिंग और शार्पनेस मसल मैच्योरिटी को देखोगे तो ऐसी है कि बड़ी बात नहीं है, थर्ड पर भी आ सकते हैं भाई, तब ये ऐसी चीज़ है। और अभी ये इतने अच्छे दिख रहे हैं इस वाली फ़ोटो में, ये कुछ हफ्ते पहले की है, लग रहा है अभी ये सिर्फ लेग डोमिनेंट नहीं बल्कि ओवरऑल बॉडी काफ़ी बैलेंस में लेकर के आ गए हैं। और सही बता रहा हूँ, पीक कर गए ना ये तो ब्रियन एंसले और क्रिस बमस्टेड के साथ में खड़े हुए दिखाई देंगे। तो मन तो करता है थर्ड पे डाल दूँ उनको, आप लोग क्या बोलते हो, डाल देना चाहिए? देखो थर्ड पर अगर ये आते हैं ना तो ये well deserved athlete I think होंगे, उस पर कोई क्वेश्चन नहीं होना चाहिए। और यही है गेम पूरा का पूरा भाई, पीक करने का है। उस दिन जैसे कि आर्नोल्ड में ये सेकंड आए थे क्योंकि ये उतने अच्छे से पीक नहीं कर पाए थे। एलेक्स जो थे वो एकदम शार्प बेस्ट एवर आ गए थे, तो उन्होंने एलेक्स ने इनको हरा दिया। कंडीशनिंग का सारा गेम है। इसके बाद में अगर हम चलें सिक्स्थ प्लेसिंग की तरफ, डिवाइन विल्सन, ये नाम ज़्यादा सही लगता है कंडीशनिंग की वजह से सिर्फ, क्योंकि इनके बहुत अच्छे प्रोपोर्शंस नहीं है, शोल्डर let's वो सब चीज़ें उतनी नहीं है, लेकिन कंडीशनिंग बहुत खतरनाक लेकर आते हैं। कंडीशनिंग के बेस पर आप ऊपर आ जाओगे। सेवन्थ प्लेसिंग रहनी चाहिए डियॉन्ट्राई कैम्पबेल की। इनके अंदर हार्डनेस देख रहे हो इस वाली फोटो में, जो बैक डबल बाइसेप ये कर रहे हैं, और लग रहा है शायद इन्होंने मांस भी अब ऐड करा है अपनी बैक में, इस फोटो में तो लग ही रहा है, बाकी स्टेज पे देखते हैं। तो ये भी अगर अच्छे आ गए ना इस तरीके से, बैक वगैरह थोड़ी इन्होंने स्ट्रॉन्ग कर ली होगी और चेस्ट पे इनके पास नहीं है अपनी फुलनेस, वो अगर इन्होंने अच्छी कर ली होगी, ये बहुत ऊपर आ सकते हैं। फिलहाल मैं इनको रख रहा हूँ सेवन्थ पर। पर बात यहीं खत्म नहीं हो जाती, अभी सेवन्थ प्लेस की हम लोग बात कर रहे हैं। इस साल याद है शिकागो प्रो में कौन जीता था? ब्रायन जोन्स, जिनकी कंडीशनिंग कैसी थी लेग्स की, एक एक मसल निकल के आ रही थी, वो हमें याद रखना चाहिए। उनके पास में वो चीज़ थी, हालांकि फ्रेम पे उस मास उस तरीके से नहीं चढ़ा हुआ जहाँ जहाँ होना चाहिए, और वही चीज़ है जो आपको थोड़ा पीछे कर देती है जब आप मिस्टर Olympia में आते हो, बड़े हैवी कॉम्पिटिटर्स के बीच खेलते हो। अगर ऐसी कंडीशनिंग लाए तो सेवन्थ प्लेस के दावेदार वो भी हो सकते हैं। ओके, फाइनली बड़ा नाम आखिर वो है लोगन फ्रैंकलिन। लोगन बहुत बड़ा नाम है, कई सारे होंगे थर्ड पर प्रिडिक्ट करके बैठे होंगे, पर यार नाम तो बड़ा वेस्ले विजर्स का भी है, जजेस इस चीज़ को नहीं देखेंगे। लेकिन जैसे मैंने बताया लोगन की बॉडी में वो हार्डनेस अभी उतनी अच्छी नहीं है, मसल मैच्योरिटी क्रिस बमस्टेड जितना अच्छा नहीं है, ब्रायन एंसले की तो मैं कंपैरिजन करता भी नहीं हूँ, और वही पोज करने वाला जो तरीका है लोगन उस तरीके से अभी पोज नहीं कर रहे, और ये डेब्यू है तो आ, अभी नहीं लगता मुझे देखो लोगन फ्रैंकलिन का फ्रैंकली कि वो थर्ड या फोर्थ पे भी आ सकते हैं, बल्कि जो फिफ्थ सिक्स्थ प्लेसिंग के मैंने कंटेंडर रखे हैं उनसे भी मैंने इनको पीछे डाला हुआ है। ये मेरा मानना है, आपका क्या ओपिनियन है मैं जानना चाहूँगा।
बस यही है यार, और बाकी ब्रियन, क्रिस, इन दोनों की तो आपस में लड़ाई होने ही वाली है। अच्छी टक्कर इन्हीं की होगी, शो स्टॉपर यही दोनों होंगे, इन्हीं से जानी जा रही है अभी CLASSIC PHYSIQUE। अगर ब्रियन को मुझे लगता है इस साल नहीं मिला ना वो टाइटल जो करने के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा तैयारी उन्हीं की है। देखो क्रिस बमस्टेड से ज़्यादा तैयारी वो कर रहे हैं, ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स वो दिखा रहे हैं। अगर इस बार भी टाइटल नहीं मिलता तो मुझे लगता है ज़्यादा चांसेस है कि ब्रियन टू ट्वेल्व में चले जाएंगे। अब वही है दोबारा कि ये एक सिर्फ स्पेकुलेशन है और अभी अंदाज़ा मारने का टाइम नहीं है, अभी प्रिडिक्शन करने का टाइम था तो हमने ये चीज़ भी करी। देखते हैं यार ब्रियन को टाइटल मिलता है या क्रिस को टाइटल मिलता है, आप क्या चाहते हो बताओ। और मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस रख दिए आपके नीचे, जो भी कमेंट करना है मन करता है लिखो। और हाँ, Olympia की आज मीटिंग हुई थी, आपने शायद देखी होगी, एनपीसी न्यूज़ ऑनलाइन वालों ने डाली हुई है। तो इंस्टाग्राम पे ये सब चीज़ें मैं डालने ही वाला हूँ और आप लोग आ भी रहे हो, अच्छी बात है। अपडेट्स वगैरह और डालता रहूँगा, आप देख लेना ALLABOUTOLYMPIA INSTAGRAM के ऊपर। फिलहाल के लिए मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।